जै हिंद और आप सभी का स्वागत है बी असे साफ अनलाइन के यूटूब चैनल पर आज का क्लास हमारा जो है समाजी विग्जान ये कक्षा दस्वी का समाजी विग्जान है और आज का जो हमारा टॉपिक है भूम अंडिली कृत प्रिश्व का बनना और आज के इस topic में हम लोग बहुत विकल्पिय प्रस्न देखेंगे जो आपके exam में एक number के आते हैं यह आपके एक number पक्के हैं exam में और आप लोग इसको आसानी से बस 2-3 बार देख करके आसानी से बस कुछ मिन्टों में याद कर सकते हैं और आज का जो हमारा part है विए दूसरा part है इससे पहले हम लोग पहला part इसका देख चुके हैं या फिर जो पहला part है उसको सुन चुके हैं तो आज के class को हम लोग शुरुवात करते हैं और आज इस बहुविकल्पिय प्रस्न के बारे में देखते हैं और उसको सुनते हैं तो सबसे पहले हम कहेंगे कि जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो BSS Online जो YouTube चैनल है उसको सबस्क्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे सेर भी करें तो चलिए आज के लास को हम लोग देखते हैं तो सबसे पहला question देखिए यहाँ पे मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि बहुत ही high level का question होता है और यह आपको exam में एक number जरूर दिलाएगा आप इसको बार बार देख करके अच्छे से आसानी से बस कुछ मिंटों में याद कर सकते हैं देखिए यह एक number का आपको exam में यह देखने को मिलेगा तो चलिए हम पहला question सुरुवात करते हैं और पढ़ते हैं तो पहला प्रस्ण है 28 सताबदी तक संसार के कौन से देश सबसे धनी देश माने जाते थे आप लोग देख सकते हैं तो पहला है जापान और भारत दूसरा फ्रांस और अमेरिका और तीसरा चीन और इटली और चोथा है चीन और भारत ठीक है तो इसमें आपका option हो जाएगा चीन और भारत देखिए यहाँ पर थोड़ा सा यह उपर नीचे हो गया है टाइपिंग में गा की जगा गा हो गया तो इसमें आपका answer हो जाएगा चीन और भारत अब हम लोग अगला question देखते है प्रसु संख्या 2 महामंदी का परारम किस वर्स हुआ option आपको देख सकते है पहला है 19196 इसवी दूसरा है 1924 इसवी और तीसरा है 19139 और चोथा है 1934 इसवी तो इसमें आपका जो option हो जाएगा 19139 इसको महामंदी का परारम वर्स कह सकते है अब हम लोग अगला question देखते है आप लोग देख सकते है question number 3 ब्रिटेन की सरकार ने बड़े भूश्वामियों के दवाव में आकर मक्का के आयात पर पाबंदी लगा दी जिस कानून के आधार पर यह पाबंदी लगाई गई उसे क्या कहा जाता था आप लोग देख सकते हैं पहला है black law दूसरा corn law तीसरा crop law और चौथा production law तो इसमें आपका option जो हो जाएगा हो जाएगा corn law इसके अमसार ही उन लोगों ने पाबंदी लगा दी थी तो अब हम देखते हैं अगला question अगला question जमीन को उपजाओ बना कर गेहुआ कापास के खेतु हेतु कैनाल कालोनी कहां बसाई गई आप लोग देख सकते हैं तो इस पर जो option आप लोग देख सकते हैं पहला है गुजरात में दूसरा उत्तर प्रदेश तीसरा पंजाब और चौथा ओडिश्टान तो इसमें आपका option हो जाएगा पंजाब पंजाब में कैनाल कालोनी को बसाई गई थी अब हम लोग अगला question देखते हैं यूरोपिये देशों ने मानचितर पर लकीरे खीच कर किस महाद्यूग का आपस में बटवारा कर लिया वो एक टेबल बे बैट करके पुरा महाद्यूग की बटवारा कर लेते हैं कि ये वाला हिस्सा मेरा है ये वाला हिस्सा मेरा है तो इसमें कौन सा हो जाएगा आप लोग देख सकते हैं पहला है एसिया दूसरा आफरीका तीसरा अमेरिका चोथा अस्ट्रेलिया तो किसका कर लेते हैं लोग तो यह हो जाएगा आपका आफरीका यह आफरीका को एक टेबल में बैटके इसका बटवारा कर लेते हैं मैं परक्के कि इधर वाला हिस्ता मेरा अब हम लोग अगला question देखते हैं संयुक्त राश्रंग का मुख्याले कहां परिस्थित है आप लोग option देख सकते हैं पहला है वासिंगटन दूसरा जिनेवा तीसरा न्यूयार्ग चौथा आश्ट्रिया तो इसमें आपका option हो जाएगा न्यूयार्ग गौ option ये संयुक्त राश्रंग का मुख्याले है अब हम लोग अगला question देखते हैं अफ्रीका में किस बीमारी के प्रसार से अधिकांस जानवरों की मृत्यों हो गई आप लोग option देख सकते हैं पहला है फ्लेग दूसरा है रेंडर पेस्ट तीसरा है मलेरिया और चोथा है एनिमल फीवर तो इसमें आपका option हो जाएगा रेंडर पेस्ट इसके कारण अफ्रीका के अधिकांस जो जानवर थे उनकी मृत्यों हो गई अब अगला question देखते हैं अनुबंध ब्यवस्था को और किस नाम से जाना जाता है जो अनुबंध ब्यवस्था है और इसको किस नाम से जाना जाता है तो पहला हो जाएगा आपसी समझोता दूसरा गुलाम प्रथा तीसरा ससर्थ प्रथा और चोथा है नई दास प्रथा तो इसमें क्या option हो जाएगा आप लोग देख सकते हैं जो लोग chapter अच्छे से पढ़े होंगे आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं क्योंकि हमने आपको class में इसके chapter को हमने अच्छे से पढ़ाया था तो इसमें जो आपका option हो जाएगा नई दास पर था इसको अनुबंद बेवस्था को और एक किस नाम से जाना जाता था तो हो जाएगा नई दास पर था अब हम लोग अगला question देखते हैं अगला question है 1914 इस्वी से 1921 इस्वी के बीच 200 के सक्तिसाली देशों की आपसी आपनिवेशिक प्रतियस फर्दा और उनके सामराजवादी इरादों के कारण कौन सा युद्ध हुआ आप लोग आपसन देख सकते हैं प्रत्थम विश्यूद दूतिय विश्यूद रूस जापान युद्ध या अनुवम युद्ध तो इसमें आपका आपसन हो जाएगा प्रत्थम विश्यूद अब हम लोग देखते हैं अगला question अगला और अन्तिम कह सकते हैं तो युद्ध दोत्तर अमेरिकी अर्थ विवस्था को उन्नत बनाने में किस कार निर्माता की ब्रहत उत्पाधन पद्धति का योगदान रहा आप लोग option देख सकते हैं हम लोग book में पढ़े थे जो पढ़ा होगा फटाक से answer बताएगा ठीक है तो हो जाएगा पहला हेंरी फोर्ड का टाटा का मारकोर्नी का या बेल्ला का तो हम लोग पढ़े थे न कि हेंरी फोर्ड का क्योंकि इन्होंने जो कार बनाने की टेक्निक थी उसमें इन्होंने क्या किया जो बेल्ट था जिसपे कार चलती है उसकी speed बढ़ा दी और मजदूर की salary बढ़ा दी जिस इस तरीके से हैंरी फोर्ड ने वहां के उत्पादम विर्धी में बहुत ही उनका योगदान रहा तो इस तरीके से आज के क्लास में हम लोगों ने बहुविकल्पी प्रशन देखे जो एक्जाम में एक नमबर आपको दिलाएंगे और ये बस आपको कुछ मिन्टों में ही आसानी से याद हो जाएगा तो मुझे उमीद है कि आज का इस टॉपिक है भूमंडली कृत्विष्व का बनना इसका जो एमसी क्यूज यानि बहुविकल्पी प्रशन है आपको अच्छे से समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें औ जिस्ते की जब अगला वीडियो आये तो सबसे पहले आपको मिल सके तो आज के क्लास को हम यही समाप्त करते हैं मिलते हैं अगले क्लास में या फिर अगले पार्ट में क्योंकि आज का जो पार्ट है दूसरा पार्ट है अब हम लोग तीसरे पार्ट में मिलेंगे तो आज क सेसन को हमें समार्थ करते हैं मिलते हैं अगले क्लास में जै हिन जै भारत